बारिश में ननद भाभी का एक कमरा। ये कहानी है एक छोटे से परिवार की, जिसमें अजीत था, उसकी बीवी सुनीता और उसकी बहन गीता थी और दो लोग थे जो कि अजीत के माता पिता है। दोनों बुज़ुर्ग थे। वो सभी गाँव में अपना एक छोटा सा घर बनाकर रहते थे, जिसमें उन्हें काफ़ी तकलीफ़ भी होती थी और अजीत के माता पिता ने किसी भी तरह अजीत को पढ़ाया, लिखाया और सरकारी नौकरी के काबिल बनाया था। लेकिन मुश्किल ये थी कि अजीत को नौकरी मिल ही नहीं रही थी। वो बहुत अप्लाई करता था, लेकिन हर जगह वैकेंसी फुल होती थी। सब बहुत परेशान थे उस छोटे घर में रहकर और उन्हें पैसों की भी बहुत दिक्कत होती थी। लेकिन हाँ, ठंडी तो किसी भी तरह निकल ही जाती थी। गर्मी में भी उन लोगों को उस छोटे घर में रहने में कोई दिक्कत होती नहीं थी। घर में सिर्फ़ दो ही कमरे थे और सुनीता की ननद गीता का एक अलग छोटा सा झोपड़ी जैसा कमरा था, जो इस बार की बारिश में उड़ गया और अब गीता के पास रहने के लिए कोई कमरा नहीं था। इस वजह से जब तक उसकी भाई को नौकरी नहीं मिल जाती और लोग अच्छा घर नहीं बनवा लेते, उसे अपने भाभी के कमरे में अपने भाई भाभी के साथ रहना पड़ा। अजीत के माता पिता एक छोटे से कमरे में रहते हैं और अब अजीत और सुनीता के साथ गीता भी उनके कमरे में रहने लगी। हाँ, इसमें उसे शर्म तो बहुत आ रही थी, पर बेचारे की मजबूरी थी, वो भी क्या करती और कहीं जगह ही नहीं थी। अब शुरू होती है इन तीनों के एक कमरे में रहने के बाद की परेशानियाँ। सुबह सोकर उठने के बाद गीता को सबसे पहले नहाने की आदत है, लेकिन उससे पहले सुनीता नहाने गई हुई थी। थोड़ी देर इंतज़ार करने के बाद गीता वापस नहाने आई। तब उसने देखा कि अब तो बाथरूम में उसका भाई अजीत नहाने गया है, क्योंकि उसे जॉब के लिए इंटरव्यू देने जाना था। अब फिर से गीता को तकलीफ़ हुई और घर में आरती भी देर से हुई, क्योंकि रोज़ सुबह गीता ही घर में आरती करते थे और आज उसने देर से नहाया।
फिर देर सवेर आरती भी हो गई। उसके बाद घर के काम और खाना पीना दोनों ननद भाभी मिलकर सब काम करने लगते हैं। उसके बाद गीता थक गई तो अपनी भाभी के कमरे में जाकर अपनी भाभी के बेड पर सो जाती है। तभी अजीत इंटरव्यू देकर वापस आ जाता है और बिना कुछ आगे पीछे देखे ही सीधा अपने कमरे में चला जाता है। बेड पर सोई हुई गीता को कंबल से ढके हुए देखकर अजीत ने गलती से सुनीता समझ लिया और उसके पास जाकर प्यार भरी बातें करने लगा। आवाज़ सुनकर गीता की नींद खुल जाती है और वो एकदम डरकर कंबल फेंक कर देखने लगती है कि ये कौन है। तभी अजीत भी उसे देखकर डर जाता है। दोनों भाई बहन शर्मा जाते हैं और अजीत कमरे से बाहर आ जाता है। बाहर जाकर अजीत सुनीता को ढूंढकर ये सारी बातें बताता है और रोने लगता है। तभी सुनीता ने अजीत को समझाया कि अभी बारिश का मौसम है और हमारा घर छोटा है, इसलिए ये सब तकलीफ़ है। एक बार घर बड़ा हो जाए तो सब ठीक हो जाएगा। शाम हो जाती है और सभी घर के लोग नाश्ता करके फिर खाना बनाने लगते हैं। दोनों ननद भाभी मिलकर खाना पीना बनाकर सारा काम निपटा लेती है। उसके बाद सभी खाना खाकर सोने ही जा रहे होते हैं। तभी अजीत कहता है, मैं आज अपने दोस्त के घर जाकर सो जाता हूँ। तभी अजीत के मम्मी पापा उसे साफ़ साफ़ मना कर देते हैं। ऐसे आधी रात को घर से बाहर जाना ठीक नहीं है। तुम अपने घर में ही सोओगे। कुछ दिनों की बात है। एक बार ये बारिश खत्म हो जाए, फिर सब ठीक हो जाएगा। जाओ, जाकर सो जाओ। अब अजीत अपने कमरे में चले जाता है। कुछ दिनों तक बेचारी ननद भाभी और अजीत तीनों को ही एक एक कदम फूक फूक कर रखना पड़ता था। वो भी अपने ही घर में कि कहीं कुछ गलत ना हो जाए। एक ही कमरे में भाई, भाभी और ननद तीनों हैं। कुछ दिन ऐसे ही बीतने लगे। पूरी बारिश उन बेचारों को इतनी तकलीफ़ में गुजरना पड़ा। कभी कुछ कभी कुछ, तीनों को एक कमरे में दिक्कत होती ही थी। तभी एक दिन अजीत को सरकारी नौकरी का लेटर आया कि उसे नौकरी मिल गई है। उसके बाद अजीत ने अपनी नौकरी ज्वाइन की और एक महीने बाद से जैसे ही उसके घर में उसकी तनख्वाह आने लगी, सब कुछ धीरे धीरे ठीक होता गया।
ननद भाभी को एक एक कमरे में नहीं रहना पड़ा। अब सभी के अलग अलग और काफ़ी अच्छे अच्छे कमरे हो गए हैं और घर भी काफ़ी अच्छा हो गया है। इस तरह से ननद भाभी की बारिश में एक कमरे में रहने की समस्या दूर हो गई और सब ठीक हो गया। तो कैसी लगी आप सभी को हमारी ये कहानी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया तो चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें ताकि हम आपके लिए और भी ऐसी ही मज़ेदार और रोमांचक कहानी ला सकें।